Hello my dear YouTube family. So dear, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आजकल मार्केट में एक sunisha BB cream और सुनीसा का फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग है। बहुत सारे लोग इस पर वीडियो बना रहे हैं, बहुत सारे लोग इसका रिव्यूज़ शेयर कर रहे हैं। किसी ने इसके पॉजिटिव रिजल्ट के बारे में बताया, किसी ने इसके जो इसके साथ कुशन मिलता है उस पर कमी निकाली है, किसी ने इस क्रीम में कमी निकाली है। बहुत सारी चीज़ें आपने यूट्यूब पर और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपने देखी ही होगी। तो आज का ये वीडियो मेरा बाकी सारे वीडियो से काफ़ी ज़्यादा अलग है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको फेक सुनीसा क्रीम को कैसे पहचानना है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कि मार्केट में कोई चीज़ आती है तो अचानक से छा जाती है और आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो कुछ भी लिखा हुआ है पूरा चाइनीज़ लिखा हुआ है, या ये जो भी लैंग्वेज है पता नहीं कौन सी लैंग्वेज है, बट इंग्लिश नहीं है, हिंदी तो बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इसको देख ही रहे हैं, मैं शुरू से इसको ओपन कर रही हूँ। अभी भी आ, मैंने इसको एक भी बार यूज़ नहीं किया हुआ है, जस्ट मैं आपके सामने ही मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। इसको मैंने मंगाया है मीशो से और आप देख पा रहे होंगे इसकी पैकेजिंग अंदर से। इसमें सिर्फ मुझे ये एक फाउंडेशन का ये डिब्बा टाइप का मिला हुआ है और ये है इसका कुशन, जो कि आज का ये इसके साथ बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है, क्योंकि इसके साथ हमको एक ये कुशन मिल जाता है या ब्यूटी ब्लेंडर मिल जाता है, जिससे हम इस फाउंडेशन को ब्लेंड करते हैं। और रियल में जो सुनीसा आता है आप उसको देख सकते हैं, वो देखिए आपको पिक्चर में दिख रहा होगा कि इसके साथ जो ब्यूटी ब्लेंडर रहता है वो एक केस में कवर अप होता है और वो ब्लेंडर ब्लैक कलर का होता है, ना कि स्किन के कलर का। और ये भी ब्लेंडर अच्छा ही है, बट ये ब्लैक नहीं है। आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि जो सुनीसा हमें प्रोवाइड कराता है रियल में वो होता है ब्लैक कलर का ब्यूटी ब्लेंडर, जिसपे कि आप इस क्रीम को डिप करते हैं तो सारी डिज़ाइन डिज़ाइन सी बन जाती हैं, जो कि ऐसा ये बिल्कुल भी नहीं है। और इसका स्टिकर तो आप देख सकते हो, ऐसा लग रहा है कि ऊपर से किसी ने ज़बरदस्ती बनवा करके लोकल चिपकाया हुआ है और वो अभी मैं निकालूंगी हाथ से तो निकल जाएगा। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये ठीक से बंद भी नहीं हो रहा था। जब मैंने इसे खोला तो आप देखिए मैं इसको राउंड राउंड करती ही जा रही हूँ और ये घूमता ही जा रहा है, घूमता ही जा रहा है। समझ नहीं आ रहा है कि ये कब लॉक होगा। ना ये टिप टैप वाली इसकी लॉकिंग है और ना ही राउंड राउंड से जो चूड़ियाँ बनी होती हैं उस टाइप से ये लॉक हो रहा था। तो इसकी पैकेजिंग से ही मैं काफ़ी ज़्यादा निराश हो गई थी। और साथ ही में जो इसके साथ इसका कुशन मिला था, यानी कि जो इसका ब्यूटी ब्लेंडर था, वो भी ब्लैक कलर का नहीं था। एंड खोलने पर आप देख सकते हो, ओ माय गॉड, मतलब कि सारा का सारा प्रोडक्ट पहले ही बाहर आ चुका है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने इसको यूज़ करके दिया हुआ है। और बाकी आप देख सकते हैं, एक बार जब मेरी सिस ने मंगाया था तो आप देखिए जब मैंने उसे ओपन किया था तो पूरा का पूरा नीट एंड क्लीन था, कोई भी प्रोडक्ट बाहर नहीं आ रहा था। जब आप इसे डैप करते हो तब इसका प्रोडक्ट बाहर बाहर आता है। पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि फाउंडेशन खोलने के बाद कोई भी प्रोडक्ट बाहर नहीं था, लेकिन इसका तो पहले से ही इसका सारा फाउंडेशन उससे बाहर आ चुका था, जिससे मैं मुझे इसको डैप करके निकालने की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ी। And look at this cream and foundation, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये फाउंडेशन है कि क्रीम है कि आटे को घोल दिया गया है, पता नहीं क्या ही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसको मैं लगाती जा रही हूँ, एब्जॉर्ब होता ही जा रहा है, कोई खास लुक नहीं दे रहा था। और इसको स्किन में लगाते ही बस एक हाँ मॉइस्चर मिल रहा था। जैसा कि आप जानते हैं कि ये क्रीम बेस रहता है, तो आप दोनों हाथ में फ़र्क देख सकते होंगे। आपको जो भी थोड़ा बहुत लाइट ये वाला हाथ मेरा लेफ्ट वाला लग रहा होगा वो सिर्फ मॉइस्चराइज़र की वजह से, क्योंकि मैंने इसे पूरा सनलाइट में सूट किया ताकि आपको क्लियरिटी मैं दिखा सकूँ अच्छी तरीके से।
कोई ग्लो नहीं है, कोई एक्स्ट्रा इसमें फेयरनेस नहीं आई हुई है, कोई कवरेज नहीं दे रहा है ये, और बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा वाहियात है। इसको मैं आपको बोल सकती हूँ, लाइक आपने कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लिया हो या फिर कोई भी जेल क्रीम आपने लगा ली हो, इसका वैसा कुछ टेक्सचर था। एंड इसकी पैकेजिंग तो आप देख ही सकते हैं। सबसे ज़्यादा तो निराशा वाली बात है कि इसका ये जो ब्लेंडर है बिल्कुल भी वो नहीं है। अब एक एंड गाइस ये जो स्क्रीनशॉट मैंने शेयर किया है ये भी सुनिसा का एक चीट प्रोडक्ट है जो कि आजकल मार्केट में और मीशो पे तो बहुत आसानी से अवेलेबल है। जब भी कोई चीज़ मार्केट में बहुत ज़्यादा रन करने लगती है तो लोग उसका चीट प्रोडक्ट बनाने लगते हैं और इसी तरीके से इसके भी कई सारे चीट प्रोडक्ट बन रहे हैं जो कि इससे दस बीस रुपये कम पैसे में मिलते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये क्रीम मैंने मंगाई थी लगभग तीन सौ सत्तर रुपये की, तो बहुत ज़्यादा सस्ती तो नहीं है, लेकिन कुल मिलाकर यही हुआ ना कि मैंने दस बीस रुपये बचाने के चक्कर में अपना पूरा का पूरा पैसा वेस्ट कर दिया। हालांकि इसे तो मैंने रिटर्न रिक्वेस्ट कर दिया है, ये मेरा जा रहा है, लेकिन आपसे ये गलती ना हो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं then do subscribe to my channel. और इस वीडियो को हो सके जितना से ज़्यादा उतना शेयर करिए ताकि बाकी लोग भी फेक सुनीसा से बच सकें। और जल्दी मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक इन्फॉर्मेटिव जानकारी के साथ। Bye bye.